संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा है कि लखीमपुर खीरी में हुई किसानों की हत्या के मामले में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी को बर्खास्त करने और गिरफ्तार करने की मांग को लेकर आंदोलन जारी है। आपको बता दें, पहले से ही घोषित कार्यक्रम के तहत 18 अक्टूबर यानी कि आज देश भर में भारत में रेल सेवाओं को बाधित किया जाएगा। साथ ही कहा गया है कि रेल संपत्ति को कोई नुकसान पहुंचाए बिना रेल रोको आंदोलन शांतिपूर्ण तरीके से किया जाएगा। ऐसे में एसकेएम ने सभी घटकों को कहा है कि दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन किया जाए। साथ ही रेल रोको आंदोलन को सफल बनाने के लिए रविवार से ही किसान संगठनों ने तैयारियां शुरू कर दी थी। इस दौरान आपको बता दें कि सड़क मार्ग बाधित नहीं किया जाएगा, केवल रेल रोको के लिए कहा गया है। ऐसे में भारतीय किसान यूनियन के प्रदेश अध्यक्ष रतन मान ने कहा है कि इसके लिए सभी जिलों में कार्यकर्ताओं की ड्यूटी लगाई गई है और राकेश बैंस ने कहा है कि रेल रोको आंदोलन के लिए सभी तैयारियां कर ली गई हैं। ऐसे में आपको बता दें कि एसकेएम समन्वय समिति के सदस्य बलवीर राजेवाल ने रविवार को ही कहा था कि 3 अक्टूबर को लखीमपुर खीरी में हत्याकांड के तुरंत बाद मोर्चा ने विरोध जताने के कई कार्यक्रमों की घोषणा की थी। ऐसे में एसकेएम शुरू से ही अजय मिश्रा टेनी को केंद्र सरकार में मंत्री परिषद से बर्खास्त करके गिरफ्तार करने की मांग करता रहा है। ये स्पष्ट है कि अजय मिश्रा के मंत्री पद पर होने की वजह से इस मामले में न्याय की उम्मीद नहीं है। ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं है कि उनका बेटा आशीष मिश्रा लखीमपुर खीरी हत्याकांड का मुख्य आरोपी है, बल्कि रिपोर्टों से संकेत मिल रहा है कि चश्मदीदों पर गवाही न देने और अपने बयान न दर्ज करने के लिए दबाव बनाया जा रहा है। इसीलिए बीजेपी में उनकी पार्टी के सहयोगी दावा कर रहे हैं कि वो पूरे घटनाक्रम के सूत्रधार थे। तो इसीलिए लगातार किसानों के मन में नाराजगी है और आज सुबह से 10 बजे से यानी कि अब से थोड़ी ही देर बाद से और शाम 6 बजे तक किसानों की तरफ से पूरे देश में आज ये रेल रोको आंदोलन किया जाएगा और ऐसे में पूरी तरह से ट्रेनें जो हैं वो बाधित रहेंगी। हालांकि सड़कों पर आवाजाही पूरी तरह से खुली रहेगी, लेकिन ट्रेनें जगह-जगह पर रोकी जाएंगी।